Hello friends, welcome to my channel. तो आज मैं आपको Party makeup बताऊंगी आप घर पर कैसे कर सकते हैं सिर्फ तीन चीज़ों से। तो इसके लिए सबसे पहले तो आप अपने फेस को मॉइस्चराइज़ करें और उसके बाद बेस लगाएं। आपने देखा मैं ज़्यादातर बेस ही यूज़ करती हूँ इसका जो है कम्प्लेक्शन एनहांस करने के लिए। वैसे फाउंडेशन भी आप यूज़ कर सकते हैं, ब्यूटी ब्लेंडर के साथ आप इसको ब्लेंड कर सकते हैं या ब्रश के साथ, बट इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको हैंड से ही सब कुछ बताऊंगी किस तरह से आप कर सकते हैं, क्योंकि जो हमारी फिंगर्स, हमारी उंगलियों में जो हीट होती है, गर्माहट होती है, उससे बहुत अच्छे से ये बेस या जो भी फाउंडेशन हो वो भी अच्छे से ब्लेंड हो जाती है। डॉट डॉट करके लगा के बस आपको उसको ब्लेंड कर देना है। मेक श्योर अपना फेस अच्छे से मॉइस्चराइज़र से आप मॉइस्चराइज ज़रूर करें, उसके बाद ही लगाएं बेस। तो इसको अच्छे से हमें ब्लेंड कर देना है। Blending is the key of makeup, ठीक है। दो टोन आप इसको लाइट करें अपने स्किन को, जो भी आपकी स्किन टोन है, तो इस तरह से हैंड से बस आपको इसको ब्लेंड कर देना। आप देख सकते हैं डिफरेंस। आपको नेक पे भी करना है, मैंने नेक पे नहीं किया ताकि आपको डिफरेंस दिखे, अब कंसिडरेबल डिफरेंस दिखे। उसके बाद मैंने ये ली है काजल पेंसिल लोरियल पेरिस की, और इसी से मैं अपना ये आईब्रोज़ बनाऊंगी। आईब्रोज़ को जस्ट फिल करना है। आईब्रोज़ मैं बनाने का बताया हुआ, कई वीडियोस शेयर किए, आप देख सकते हैं पीछे, घर पर ही मैं आप बनाती हूँ। तो इस तरह से मैंने इसको फिल कर लिया है, ठीक है। उसके बाद इसी से मैं अपना काजल भी लगा लूँगी। काजल के लिए मैं क्या करूँगी, वाटर लाइन पे लगाऊंगी। वाटर लाइन क्या होती है वो मैं अभी आपको बताती हूँ आगे। तो आप देख सकते हैं अच्छे से फिलिंग हो गई है मेरे आईब्रोज़ की। तो ये बहुत अच्छी लॉरियल पेरिस की काजल पेंसिल है, ये मैंने ऑनलाइन ही ली थी। तो इसमें डुप्लीकेसी भी आपको ध्यान से लेनी पड़ती। तो इसको ये जो लाइन होती है, मैं थोड़ा आपको क्लोजली दिखाती हूँ, जिसमें मतलब अंदर की तरफ बस आपको इसी को फिल करा है मैंने इसमें, क्योंकि ज़्यादा ड्रामेटिक आइज़ मैं नहीं क्रिएट कर रही हूँ। तो इसको अच्छे से आप फिल कर दें, अच्छी पिगमेंटेड पेंसिल है तो इस तरह से आप काजल पेंसिल से फिल कर लें। आप चाहें तो लैश लाइन में भी थोड़ा सा लगा सकते हैं, बट मैंने वाटर लाइन में ही जस्ट लोअर वाटर लाइन को फिल किया है। तो इस तरह से एक अलग सा लुक आता है आईज़ पे। तो उसके बाद नेक्स्ट फ्रेंड्स मैंने लैक्मे की लिपस्टिक ली है पिंक शेड में। इसमें थोड़ा शिमरी टच भी है इस लिपस्टिक में, थोड़ा शाइन भी है, तो वो शेड लिया है। इसको आप इस तरह से डॉट डॉट करके लगा के बस हैंड से आप ब्लेंड कर दें। ब्लश और हाइलाइटर दोनों का काम ये करेगी। हैंड से बस आपको ब्लेंड करना। अगर आप थोड़ा ज़्यादा आप चाहते हैं इफेक्ट तो आप इसको थोड़ा सा और ज़्यादा लगा सकते हैं। तो ये देखिए, जितना ज़्यादा आप लगाएंगे उतनी ज़्यादा इंटेंसिटी बढ़ेगी। बस इसको हैंड से आपको पीछे की तरफ ब्लेंड करना है, एप्पल ऑफ आई चीक से लेके पीछे तक लेके जाना है आपको, ठीक है। हैंड से ही आप कर लें, ब्रश वगैरह किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं। और इसी से आप अपना आईज़ के ऊपर आई शेडो भी लगा सकते हैं इस पिंक कलर की लिपस्टिक से।
अगर आपका थोड़ा डार्क स्किन टोन है तो आप ब्राउन कलर यूज़ कर सकते हैं, मॉव कलर यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपकी थोड़ी लाइट है मेरे जैसे तो आप इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। मीडियम टोन भी ये अच्छी लगेगी लिपस्टिक अगर आपकी मीडियम स्किन टोन है तो। तो इस तरह से आप इसको हैंड से ही ब्लेंड कर लें, ठीक है। अच्छे से हो गया जी ये आई शेडो भी। अब इसके बाद बस आप इसी लिपस्टिक को एज अ लिपस्टिक इसको यूज़ कर लें। तो आप देख सकते हैं सिंपल तीन चीज़ों से ही मैंने अपना कंप्लीट मेकअप किया। एक बेस मैंने यूज़ किया, एक मैंने काजल स्टिक यूज़ की और एक मैंने इसमें लिपस्टिक यूज़ की। इन तीन चीज़ों से ही आप अपना सटल सा Party makeup कर सकते हैं। इवन डेली मेकअप्स में भी आप कर सकते हैं, टीनेजर्स भी कर सकते हैं। लाइट कलर की लिपस्टिक अगर आप यूज़ करें तो डेली मेकअप्स में भी आता है। हर तरह का मेकअप मतलब इसमें ये आ जाता है, कैटेगराइज हम कर सकते हैं। अगर आप लिपस्टिक थोड़ी और डार्क लें तो वो भी एक Party makeup के अंडर या एक ब्राइडल मेकअप में भी आ सकता है। वो ज़्यादा हमने कॉम्प्लिकेटेड नहीं किया है मतलब मेकअप। तो इस तरह से हम तीन चीज़ों से ही फ्रेंड्स ये मेकअप में कर सकते हैं। आप देख सकते हैं डिफरेंस पहले मेरे फेस पे कितना अनइवन सा स्किन टोन था और हार्डली मुझे दस मिनट लगे थे इस मेकअप में करने में। और देखिए तीन प्रोडक्ट्स के साथ ही आप अपना ये कंप्लीट मेकअप कर सकते हैं। तो अगर आपको अच्छा लगा, यूज़फुल लगा वीडियो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब आप ज़रूर करें।